हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 04 का जून 2023 के क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पेपर है कल 7 जून का हैगा और कल 7 जून को आपका MHI 04 का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर इन इंडिया उसका एग्जाम हुआ था। उसके बाद में आज हम ये क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं और सॉल्व करते समय हमारा मेन फोकस ये रहेगा कि जो भी क्वेश्चन थे उनको हम समझेंगे डिटेल में कि किस तरह का क्वेश्चन था, उसका आंसर कैसा बन सकता था। और जितने भी स्टूडेंट से मैंने बातचीत करी तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनको ये फेस करनी पड़ी कि उनको क्वेश्चन ही समझ में नहीं आ रहा था, जिसके कारण से वो क्वेश्चन को ड्रॉप करे। पर MHI 04 का जो रियली क्वेश्चन पेपर था वो बहुत ईजी था और बहुत सिंपल वर्ड्स में भी क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया गया था आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर में। तो चलिए आज को हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और समझते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आए हुए तो उनके आंसर कैसे बन सकते हैं, आपने कितना लिखा है तो कितने नंबर बन पाएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं क्वेश्चन पेपर के बारे में थोड़ा सा बात करें तो MHI 04 political structure in India, इसके बारे में हम बात करते हैं कि भारत की राजनीतिक जो संरचनाएं हैं वो किस प्रकार की हैं, किस प्रकार समय के साथ में परिवर्तित होती है, उसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमें 3 घंटे का टाइम मिलता है हमेशा की तरह। 100 नंबर का हमारा पेपर होता है, 5 क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करने होते हैं, 10 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट हर क्वेश्चन पेपर के अंदर में होता है और इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में भी है। हर क्वेश्चन का आंसर लिखते समय हमें वर्ड लिमिट को फॉलो करना है और 500 वर्ड के अंदर में ही अपना आंसर कंप्लीट करना है, तभी हमें नंबर मिलेगा। चलिए हम अपने पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो हमारा पहला क्वेश्चन आता है दोस्तों, पहला क्वेश्चन कहता है कि प्रारंभिक ऐतिहासिक काल में तमिलकम के उदि, उदित मुखिया तंत्र की प्रवृत्ति क्या थी उसके बारे में बताइए। तमिलकम मुखिया तंत्र के बारे में सिंपल सा टॉपिक है। मैंने जब अभी 2-4 दिन पहले MHI 04 का किस तरह से स्टडी करना चाहिए एग्जाम के लिए वो भी बता रहा था, वो वीडियो बना रखा था, ठीक है। तो उसके अंदर भी मैंने बताया था कि तमिलकम मुखिया तंत्र का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे बच्चों ने इस टॉपिक को छोड़ दिया। रीज़न ये है कि तमिलकम मुखिया तंत्र को समझ में नहीं आया कि किस तरह से उसको एक्सप्लेन करें। अब देखो, एक चीज़ आपकी समझ के चलो, जैसे आप की बिहार से या यूपी से अलग अगर बिलोंग करते हो तो वहाँ पे एक सरपंच व्यवस्था है। आप अभी अगर न्यूज़ देखते होगे तो पहलवान सब हैं, अभी जैसे हमारे बजरंग पुनिया हो गए, साक्षी मलिक हो गए, ये पहलवान सब जो हैं वो खाप पंचायत की बात करते हैं, जहाँ पे अलग अलग गांव के जो पंचायत है या पंचायत के जो हेड है वो आएंगे, बैठेंगे एक साथ, मतलब बहुत सारे गांव के पंचायत बैठकर एक फैसला लेंगे कि कहाँ पर क्या चीज़ें होनी है, ठीक है। इस तरह का आपने अभी न्यूज़ देख रहे हो करंट में। अगर आप यूपी और बिहार से बिलोंग करते हो तो मुखिया, पंचायत, सरपंच ये सब के बारे में आपने जानते होगे और टीवी सीरियल में बहुत बार देखा होगा। तो सेम तरह से एक चीज़ मान के चलो कि तमिल जो मतलब प्रायद्वीपीय भारत था, ये दक्षिण का जो क्षेत्र था, वहाँ पे तमिल का मुखिया तंत्र जैसी एक व्यवस्था थी जिसके अंदर में प्रॉपर हर एक चीज़ के लिए एक अलग व्यक्ति की नियुक्ति की जाती थी। फॉर एग्जांपल मान के चलो तीन तरह के मेन आते हैं, ठीक है, तीन प्रणाली आती है तमिल का मुखिया तंत्र के अंदर में, जिसको हम कहते हैं किला, वेलियर और वेंतार, ठीक है, किल्लार, वेलियर और वेंतार, ये तीन तरह की प्रणाली आती है, जिसके अंदर हम कहते हैं किल्लार के अंदर में क्या होता है, किल्लार जो थे कुंवर वंश के थे, ठीक है, कुरावर वंश के, कुंवर वंश के नहीं कुरावर वंश के थे, और जो अखेट के लिए प्रमुख हुआ करते थे। अखेट अखेट का काम किनका होता था, किल्लार का होता था। वहीं पर अगर आप कहोगे कि वेंतार क्या थे, तो वेंतार भी कुरावर वंश के थे और अखेट प्रमुख हुआ करते थे। ये भी अखेट मतलब ये जो अखेट अखेट करना होता था इनके प्रमुख हुआ करते थे। उसके बाद में किल्लार की अगर बात करते हैं तो किल्लार प्रमुखों के अंदर में जो भूमि नियंत्रण का ये कार्य करते थे और भूमि पे ये नियंत्रण रखते थे, ठीक है। तो इस तरह से वेलियर भी, जो वेलियर और वेंतार भी ना अखेट प्रमुख हुआ करते थे और अखेट अखेट का कार्य करते थे। मतलब ये क्या सारे अखेट प्रमुखों के अंदर में आते थे और कृषि को देखना, किस तरह से भूमि का हो रहा है, किस तरह से भूमि साधन संपन्न है या नहीं है, ठीक है, इन सब चीज़ों का बात करते थे। किल्लार का खेतीहर बस्तियों के अंदर में निवास करते थे, जो किल्लार थे वो खेतीहर बस्तियों के अंदर में रहा करते थे। तो पूरी एक व्यवस्था किस प्रकार से चल रही थी प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में, उसके बारे में बात किया जाता है, ठीक है। और इनके बारे में जानकारी के स्रोत क्या है और इनका जो उदय देखोगे ना तो चेर, चोर, पांड्यन जो वंश थे उस टाइम पर इनका उदय देखने के लिए मिलता है। और किस तरह से पूरा मतलब जो इनका क्षेत्र था किस तरह से वो विकसित किया उन्होंने, आसपास के क्षेत्र पर किस तरह से शासन व्यवस्था उन्होंने स्थापित करी, ये पूरी तंत्र के अंदर में आ जाता है, मुखिया तंत्र के अंदर में आ जाता है। मुखिया होता क्या है, मतलब एक व्यक्ति हेड गली के अंदर में प्रधान होता है। जैसे अभी किसी तरह की प्रॉब्लम है, नाली नहीं बह रही या कुछ भी है, लड़ाई झगड़े हो गए, तो हम गली के प्रधान को कॉन्टेक्ट करते हैं कि भैया ऐसा हो गया, इसको करवा दो। तो सेम मुखिया क्या होता है, मतलब एक तंत्र व्यवस्था जिसके अंदर में हर एक चीज के लिए एक अलग व्यक्ति को अपॉइंट किया गया और प्रॉपर तरीके से उस चीज को उसको लीड किया गया। तो इस तरीके की व्यवस्था है मुखिया तंत्र, ठीक है। I hope so अब इस क्वेश्चन को आपको समझ में आ रहा होगा, समझ में आने में मतलब आसानी से समझ गए होगे आप, ठीक है, इतना उम्मीद करता हूं मैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत में आ, में छठी से आठवीं शताब्दी के मध्य की राजनीतिक प्रणालियों की आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब देखो सबसे पहले ना कई बार ना को कंफ्यूजन ही होता है, सबसे पहले हमें क्वेश्चन का मतलब ही नहीं पता होता। अगर आपको प्रायद्वीपीय भारत का मतलब पता है तो मतलब क्या, दक्षिण भारत की हम बात कर रहे हैं, जो दक्षिण भारत का ये वाला जो एरिया है ना, जो पूरा वी शेप वाला, ठीक है, इस क्षेत्र की हम बात करते हैं प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में। तो छठी से आठवीं शताब्दी के मध्य में राजनीतिक प्रक्रियाओं का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। अब राजनीतिक प्रक्रियाएं कौन कौन सी चल रही थी उस टाइम पीरियड के अंदर में, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर उस टाइम की अगर आप राजनीतिक प्रक्रियाओं के बारे में बात करोगे ना, तो जो अलग अलग विद्वान हैं उनके दृष्टिकोण में मतभेद देखने के लिए मिलता है। कुछ का मानना कुछ था, कुछ का मानना कुछ था, अलग अलग मतभेद यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। इसका रीजन अगर देखोगे ना तो मेन क्या है कि जैसे जानकारी के जो स्रोत हैं वो पूर्ण नहीं है, ठीक है। अगर मान लो एक ही बुक से पढ़ रहे हो, सबको अगर भगवान कृष्ण के बारे में जानना है तो क्या करेगा, भगवत गीता उठा के पढ़ेगा। तो ऑलमोस्ट 99% लोगों की जो मत होंगे ना वो एक ही होगा, क्योंकि उनका जो माध्यम है ना जानकारी का वो एक ही है, पर अगर आप 50 जगह से पढ़ रहे हो, 50 लोगों से पता कर रहे हो, ठीक है, तो जानकारी का माध्यम डिफरेंट होने के कारण से ना आपका जो विचार होगा या दृष्टिकोण होगा वो भी अलग माना जाएगा। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आप देखोगे ना तो जो साम्राज्यकारी, साम्राज्यवादी और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण थे राजनीतिक पद्धति को, उनको ऐसे समाजों के रूप में वर्णित किया गया जो सुव्यवस्थित आधुनिक राज्य थे, ये मानकर चलते हैं। ठीक है, साथ साथ में यहाँ कहा जाता है कि भारतीय सामंतवाद के सिद्धांत को मार्क्सवादी इतिहास लेखन के सामने रखा गया कि किस प्रकार का भारतीय सामंतवाद का सिद्धांत है। ठीक है, साथ साथ में यहाँ पे देखोगे प्रारंभिक मध्यकालीन भूमि के अनुदान प्रणाली, किस तरह से भूमि को दिया जाता था दान के अंदर में, अनुदान प्रणाली के अंदर में किस प्रकार का था, और भारतीय अर्थव्यवस्था और समाज की संरचनाओं के अंदर में किस तरह से परिवर्तन हो रहा था, उसकी व्याख्या इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर में की जाती है। ठीक है, यहाँ पे साथ साथ देखोगे तो उस दृष्टिकोण का प्रयास प्रतिनिधित्व करने का भी होता है कि किस तरह से एक व्यक्ति या जो समाज जो प्रतिनिधित्व कर रहा है उसके बारे में बात की जाती है। सामाजिक आर्थिक प्रक्रियाओं, किस तरह से सामाजिक और आर्थिक प्रक्रिया चल रही है, राजनीतिक प्रक्रिया चल रही है, वो किस तरह से लोगों को जोड़ती है। साथ साथ में केंद्रीकृत नौकरशाही की जो व्यवस्था थी, राज्य व्यवस्था था, उसका किस तरह से विघटन होता है या किस तरह से वर्णन किया जाता है विघटन का, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, साथ साथ में आप देखोगे उत्तर मौर्य काल के अंदर में जो विस्तृत राजनीतिक प्रणाली थी, ठीक है, मौर्य काल का राजनीतिक प्रणाली सच में उद्भव माना जाता है, एकदम अलग लेवल का माना जाता है, तो उसकी बात भी की जाती है कि किस तरह से राजनीतिक प्रणाली थी, किस तरह से वो विकसित हो रही थी। ठीक है, और प्रायद्वीपीय जो क्षेत्र था या प्रारोपित राज्य थे जिस तरह जोड़ने का जो कार्य करते थे मौर्य प्रणाली के अंदर में, वो किस प्रकार से किया गया उसके बारे में यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। साथ साथ में देखोगे प्रारंभिक मध्यकाल के अंदर में भूमि अनुदान प्रणाली के बारे में अध्ययन किया जाता है कि किस प्रकार से अनुदान प्रणाली थी, सामंती तंत्र किस प्रकार से कार्य करती थी। ठीक है, अभिभाव भूमि अनुदानों के परिणाम स्वरूप क्या इंपैक्ट पड़ता था उसके बारे में हम बात करते हैं। साथ साथ में देखो गैर धार्मिक कार्य और धार्मिक कार्य या फिर अधिकारों अधिकारियों और ब्राह्मणों का जो उसमें लिप्त होना कार्यों के अंदर में वो किस प्रकार से किया जाता है इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। ठीक है, और जो भी सेवाएं राजा द्वारा दी जाती थी उसमें विभिन्न दृष्टिकोण के अंतर्गत हम उसके बारे में बात करते हैं कि उनकी क्या भूमिकाएं होती थी, किस तरह की सेवाएं दी जाती थी, श्रमिक के बीच में आपसी संबंध किस प्रकार के होते थे, उनके बारे में हम जोर कर जोर देते हैं। तो इन सारे टॉपिक्स को हम यहाँ पे कवर करते हैं और इसको ईजिली आप समझा सकते हो कि प्रायद्वीपीय भारत के अंदर में छठी से आठवीं शताब्दी के अंदर में किस प्रकार की राजनीतिक प्रक्रियाएं चल रही थी, मतलब उस समय का राजनीतिक माहौल क्या था, किस प्रकार से संबंध स्थापित किए जा रहे थे, किस प्रकार से ग्रो हो रहा था, किस प्रकार से भू अनुदान जैसी व्यवस्था चल रही थी, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे डिफाइन करना होता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड में हम बात करते हैं दिल्ली सल्तनत के अधीन राज्य की प्रकृति के संबंध में हाल के विद्वान द्वारा वर्णित विचारों की विश्लेषण कीजिए। अब देखो दिल्ली सल्तनत के राज्य की प्रकृति क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन का मतलब यही है। ठीक है, ज्यादा कई बार क्या होता है क्वेश्चन को जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको कंफ्यूज करने के लिए भी क्वेश्चन को बहुत बड़ा किया जाता है। ठीक है, तो आप बड़ा है छोटा है उसको भूल जाइए, मेन टॉपिक क्या है वो समझिए।
अब अगर आप दिल्ली के राज्य की प्रकृति के बारे में बात करते हो तो सबसे पहले आपको ना कई सारे जो विद्वान थे या फिर इतिहासकार थे उनके बारे में पता होना चाहिए। मैक्स वेबर जिन्होंने एक पुस्तक लिखी इकोनॉमिक एंड सोसाइटी, जिसके अंदर में दिल्ली सल्तनत किस प्रकार से कार्य करते हैं उसके बारे में बताया उन्होंने। इसके अंदर में ये भी उन्होंने जिक्र किया कि वंशानुगत राज्य के तौर पे दिल्ली सल्तनत को जाना जाता है। वंशानुगत राज्य क्या होता है कि मेरे बाद मेरा लड़का, ठीक है, वो जो राजा बनेगा मेरे बाद मेरा लड़का बनेगा, उसके बाद उसका लड़का बनेगा, तो ये वंशानुगत आधार पर प्रकृति पूरा देखा जाता है। जेकब रसेल के अनुसार ये भी माना गया कि राज्य में शासक राज्य पर नियंत्रित रखता है, राज्य के अंदर में जो शासक है ना वो पूरे राज्य पर नियंत्रित रखता है, ये देखा गया। कुछ प्रशिक्षित और भरोसेमंद अधिकारियों का भी नियुक्ति रहती थी और उनके ऊपर आश्रित रहता था राजा कि अगर ये कुछ बोलेंगे जिसके हिसाब से, सजेशन के हिसाब से वी विल वर्क, ऐसा करके चलता था। ये जैकब रसेल का मानना था। साथ साथ में आप देखोगे तो कर संग्रहण करना, व्यापार करना, वाणिज्यिक नियंत्रण करना, कानून व्यवस्था स्थापित करना, तो इस तरह के जो कार्य होते थे वो भरोसेमंद अधिकारियों के द्वारा नियुक्त किए जाते थे और उन्हीं के द्वारा ये सारे कार्य को हैंडल किए जाते थे, ठीक है। और कई सारे और भी इतिहासकार आते हैं जिसके अंदर में बात करोगे स्टैनली लाने पूल, ठीक है, ईश्वरी प्रसाद हो गया, B A, A B M Habibullah, ठीक है, मोहम्मद हबीब, के एस निजामी, ये सारे कई सारे इतिहासकार आते हैं। पीटर जैकी, जैक, जैक्सन, पीटर जैक्सन, ये दिल्ली सल्तनत को केंद्रीकृत राज्य मानते थे, मतलब सेंट्रलाइज राज्य मानते थे जहां से सब कुछ को नियंत्रित किया जाता था, इस तरह की व्यवस्था मान के चलते थे। और आज के समय भी अगर सच के, सच कहा जाए तो केंद्रीकृत राज्य के तौर पर ही दिल्ली व्यवस्था जानी जाती है। दिल्ली सल्तनत की जो स्थापना थी ग्यारह सौ बानवे, डबल वन नाइन टू के अंदर में, ग्यारह सौ बानवे के अंदर में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई थी, ठीक है, जिसमें पृथ्वीराज चौहान के हार के बाद में दिल्ली सल्तनत की स्थापना का जिक्र आता है, यहाँ पे ये बताया जाता है, ठीक है। और राजतंत्र की कैसे जन्म हुई, राजतंत्र व्यवस्था किस प्रकार से चला, किस तरह से फला फूला, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। और भी इसमें कई सारे इतिहासकार का जिक्र होता है जिसमें रोमिला थापर का भी आ जाता है नाम, ठीक है। तो उन सभी को आप डिफाइन करते हुए प्रॉपर तरीके से लिख सकते हो कि दिल्ली सल्तनत की राज्य की प्रकृति किस प्रकार की थी, राज्य कैसे चल रहा था, किस तरीके से चलाया जाता था, क्या क्या प्रशासन व्यवस्था था, राज्य को कंट्रोल करने के लिए किन चीज़ों के ऊपर में फोकस किया गया, इन सभी चीज़ों को आप इजिली डिफाइन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर हम बात करते हैं कि औपनिवेशिक राज्य द्वारा भारत में अपने शासन को वैधता प्रदान करने के लिए उनके द्वारा विभिन्न तरीके अपनाए गए। कौन कौन से तरीके अपनाए गए भाई भारत के राज्य द्वारा शासन की वैधता प्रदान करने के लिए? तो देखो इसके बारे में जब हम बात करते हैं औपनिवेशिक राज्य के द्वारा भारत के अंदर में जो मतलब कहने का मतलब क्या, ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे भारत में आई और हमें गुलाम बना लिया। अब जो वो शासन व्यवस्था कर रहे हैं वो अपने आप को सही कैसे बताएं, तो मतलब अपने आप को सही बताने के लिए, अपनी शासन पद्धति को वैध प्रदान करने के लिए, वैधता प्रदान करने के लिए कि भैया हम तो सही तरीके से शासन कर रहे हैं, उन्होंने कौन से तरीके अपनाए इसके बारे में हम बात करेंगे। एक स्टूडेंट पूछता है सर ये वाला फोन करके कि सर ये वाला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, समझ में नहीं आ रहा। पता है क्वेश्चन को ना कई बार क्वेश्चन बहुत ईजी है। अगर ये बोलता सीधा कि ब्रिटिश काल के अंतर्गत, मतलब जो ईस्ट इंडिया कंपनी का समय चल रहा था, तो बोलता सीधा कि जब अंग्रेज हमारे भारत में आए और हमें गुलाम बना लिया, तो वो अपने आप को सही साबित करने के लिए क्या कर रहे थे कि वो सही है।
इस तरह से अगर पूछता हो तो आप समझ जाते हैं ना, तो इसलिए इस तरह से नहीं पूछता और हमारी हिस्ट्री की लैंग्वेज भी नहीं वो किस तरह से पूछ सके, तो इसके कारण से थोड़ा लंबा घुमा फिरा के पूछता है कि जिससे आप कंफ्यूज हो सके। तो उसको दो बार, तीन बार, चार बार पढ़ो। अगर हिंदी वाला समझ में ना आना तो इंग्लिश वाला जो क्वेश्चन होता है उसको पढ़ो, जिससे वो समझ में आ जाए। कई बार क्या होता है हिंदी में एक ही शब्द के कई सारे वर्ड्स निकलते हैं जिसका आंसर हमें समझ में नहीं आता, पर इंग्लिश के अंदर में एक सेलेक्टिव वर्ड होता है और उसी के बेसिस पे क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, अब देखो औपनिवेशिक काल के अंदर में भारत के अंदर में जब अंग्रेज आ गए तो अपने शासन को वैधता प्रदान करने के लिए उन्होंने क्या किया कि जो भी भारत की रीति रिवाज थे उनको उन्होंने एक्सेप्ट करना स्टार्ट किया, उनकी धार्मिक जो व्यवस्था थी उसको मान्यता प्रदान करना स्टार्ट किया। साथ साथ में आप देखोगे जो उनकी भाषा थी, कल्चर थे, उनको एक्सेप्ट करना स्टार्ट किया। हिंदू मुस्लिम की जो विचारधारा थी, क्योंकि उनको पता था कि अगर ये कभी भी चीज़ें होंगी ना तो हिंदू मुस्लिम जो है अड़ेंगे, तो उनको दोनों को अलग करने की कोशिश की जिससे वो दोनों अलग अलग चलें, ठीक है, और हम दोनों पर शासन करें, फूट डालो शासन करो की नीति को लेके चला गया। ठीक है, और जैसे जो राजा महाराजा हुआ करते थे उन, उनको इम्प्रेस करने के लिए, क्योंकि उनको पता था कि अगर सारे राजा एक हो गए तो हम तो यहाँ पे टिक भी नहीं सकते, एक कदम भी नहीं रख सकते, तो उन सभी राजाओं को अलग अलग करने की कोशिश की गई, सभी राजाओं को आपस में तोड़ने की कोशिश की गई। साथ साथ में राजा महाराजा को इंप्रेस करने के लिए उनके सिक्के निकाले गए, उनको सिक्के को उनके ऊपर फोटो चिपकाकर उनके सिक्कों को उनको जारी किया गया, जिससे राजा महाराजा इंप्रेस होते गए। ठीक है, पार्टी वार्टी जैसी व्यवस्था की जाती थी, गिफ्ट दिया जाता तो बाहर दिया जाता था राजाओं को। नए नए कानून जो बनाए गए उसके अंदर में राजा से सहमति ली जाती थी, राजा को अपने कैबिनेट के अंदर में वो जगह दी जाती थी, मतलब जो भी उनका अधिकारी मंडल होता था तो उसके अंदर में जगह भी दी जाती थी। साथ साथ में आप देखोगे जैसे सती प्रथा जैसी जो व्यवस्था थी उसके ऊपर में रोक लगाने के बाद में जैसे बाल विवाह या फिर किसी और दहेज प्रथा जैसी जो व्यवस्था थी उसके ऊपर में रोक लगाने से पहले एक बार चिंतन किया गया, क्योंकि उनको पता था कि अगर इसका इम्पैक्ट अगर हम डायरेक्टली रोक लगाते हैं तो इसका इम्पैक्ट आने वाले समय में बड़ा गहरा पड़ेगा। और अपने शासन को सही बताने के लिए कि भैया देखो दहेज प्रथा को हम रोक नहीं लगा रहे, सबसे पहले हम इसके बारे में जांच करेंगे, पढ़ेंगे, लिखेंगे, अगर भारत के सभ्यताओं के अंदर में दहेज प्रथा का जिक्र होगा तब हम इसको एक्सेप्ट कर लेंगे, अदरवाइज हम इसको हटा देंगे। तो इस तरीके से वो उन्होंने वैधता प्रदान करने की कोशिश करी, अपने मतलब अपने आप को सही दिखाने के लिए अलग अलग कार्य वो कर रहे थे। ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से आप इसको डिफाइन कर सकते हो। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और समझते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या था। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवन आता है हमारा, जहां पे हम बात करते हैं मुगलों के अधीन मनसब व्यवस्था किस प्रकार की थी। अब देखो मुगलों के अधीन में जब आप मनसब व्यवस्था के बारे में पढ़ते हो तो यहाँ पे ना जिक्र जो मिलता है कि सबसे पहले बाबर द्वारा मुगल जो मनसब व्यवस्था था वो लागू किया गया। मनसब होता क्या अभी मैं बताता हूँ आपको, पर मनसब जो था ना सबसे पहले बाबर द्वारा लागू किया, पर बाबर ने जो लागू किया वो पूरी तरह से लागू नहीं हो पाया था, वो सिर्फ भारत के उत्तरी क्षेत्रों में लागू हुआ था। पर जब अकबर आता है, सम्राट अकबर का जब शासनकाल शुरू होता है तो अकबर के द्वारा ये व्यवस्था था संस्थागत तौर पर पूरे जो मुगल की प्रशासनिक व्यवस्था था उसके अंदर में अलग अलग तरह क्षेत्रों में पूरी तरह से लागू किया गया और इसको एक्सेप्ट किया गया और इसको बहुत ज़्यादा फला फूला भी ये व्यवस्था। अगर आप मुगल काल का पूरी हिस्ट्री देखोगे तो चंगेज खां के द्वारा भी देखा गया था कि मनसबदारी व्यवस्था को लागू किया गया था, मनसब को लागू किया गया था, बट वो प्रॉपर तरीके से फल फूल नहीं पाया जितना अकबर के टाइम पीरियड में वो फलता फूलता है। अगर मनसब प्रणाली को देखोगे तो ये मतलब अपने साम्राज्य को किस तरह से सशक्त बनाना, ठीक है, किस तरह से वो अच्छे तरीके से वो लीड कर सकते हैं, चला सकते हैं पूरे साम्राज्य को, उसके ऊपर में जोर देकर मनसब व्यवस्था लाया गया था। अब मनसब का अर्थ होता है पद, ठीक है, पद मतलब एक स्थिति, पद देना मनसब, और जिस व्यक्ति को ये मिला वो मनसबदार कहलाता था, ठीक है। मनसब मतलब पद, जैसे मंत्री पद होता है, कोतवाल होता है, जो भी पद होता है ना, मतलब मनसब मतलब पद। एक तरह से मान लो जो भारत की जो सामंत व्यवस्था है या यूरोप की जो सामंत व्यवस्था है उससे 99.9% सिमिलर है, बस थोड़ा सा टाइम पीरियड अलग है, किसी और वर्ड में बोला जा रहा है, इसके कारण से हम इसको अलग से पढ़ते हैं। सामंतवादी व्यवस्था में क्या होता है कि हम किसी व्यक्ति को भू अनुदान करते हैं, जमीन का एक टुकड़ा दे देते हैं और उसके बेसिस पे ही <coughs> उसके बेसिस पे ही वो व्यक्ति क्या करता है, हमें अलग अलग तरह के अधिकार दे देते हैं उस व्यक्ति को। जैसे हमने किसी को भू दिया, जमीन दिया, जमीन के ऊपर में हमने कुछ अधिकार दे दिया कि आप इस तरह से इसको खेती कर सकते हो, इस तरह से टैक्स वसूल कर सकते हो, ये चीजें देते हैं। मनसब के अंदर में भी सेम कार्य किया जाता था, ठीक है। मनसब का मतलब क्या होता है, पद होता है, स्थिति होता है। और मनसब के अंदर में क्या होता था, राजा द्वारा किसी क्षेत्र को किसी व्यक्ति को दिया जाता था, ठीक है, उधार दे दिया कि भैया ले आज से पांच साल के लिए वाला क्षेत्र तेरा। अब उस व्यक्ति के साथ में कुछ अधिकार दिया जाता था, जिसमें सबसे पहला अधिकार क्या होता था, भू कर का, जिसमें वो कर वसूल कर सकता था, वो अपने पास में सेना रख सकता था और जरूरत पड़ने पर राजा की हेल्प करेगा, ये शर्त होती थी। और जो कर वसूल किया जाता था वो डायरेक्ट राजा तक पहुंचा जाता था। इस व्यवस्था से पहले क्या होता था कि जो मुगल काल की इनकी जो अर्थव्यवस्था थी वो नीचे गिरते जा रही थी। इसका रीजन क्या था कि उनके पास सही से राजस्व व्यवस्था नहीं होने के कारण से वो नीचे गिर रही थी, सही से टैक्स वसूल नहीं कर पा रहे थे वो। तो फिर उन्होंने सोचा कि इतना बड़ा हमारा राज्य है, इसके अंदर में हम क्या करते हैं, दस पार्ट में बांट देते हैं, ठीक है, ऐसे करके, और सभी व्यक्ति को कह देंगे भैया तुम टैक्स वसूल करके लाकर राजा को दोगे। इस तरीके से इनकी जो राजस्व व्यवस्था थी वो बढ़ती चली गई, सुधरती चली गई और इन्होंने बहुत ज़्यादा विकास भी किया, ठीक है। तो ये पूरी व्यवस्था थी। और सबसे प्रमुख क्या होता था, इन सभी के ऊपर सबसे हेड के तौर पे राजा होता था। राजा की जो बात होती थी वो सबसे सबके लिए मान्य होती थी, ठीक है, सर्वप्रमुख राजा को माना जाता था, ठीक है, समझ में आता है। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि प्राच्यवादी और इजिलवादियों के बारे में बताइए, ठीक है, इजिलवादियों। अब देखो प्राच्यवादी मतलब क्या होता है, जहां पे हम ब्रिटिश सरकार को केंद्र में मानकर वो अपने आप को सही साबित करने की कोशिश करते हैं, मतलब ईसाई मिशनरी का एक तरह से कार्य है, जहां पे वो ब्रिटिश सरकार के जो भी कार्य किए गए, जैसे भी चीजें थी, उसको सही बताने की कोशिश की जाती है और दूसरे से कंपैरिजन करता है ब्रिटिश सरकार को केंद्र में मानकर कि ही इज द राइट, बाकी सब तो है ही है, ठीक है। तो इस तरह से चलता है। अब प्राच्यवादी के अंदर में तो समझ में आ गया कि वो केंद्र मानकर ब्रिटिश सरकार को बाकी की चीज़ों को सही दिखाने की कोशिश करते हैं, पर वहीं पर जब आप इजिलवादियों के बारे में बात करते हो कि इजिलवादियों की समझ में भारतीय संदर्भ में क्या था, तो यहाँ पे क्या होता है, एक तरह से ये ईसाई मिशनरी का काम कर रहे थे जो भारत के अंदर में आते हैं, तो वहाँ पे किस तरह से चीज़ें चल रही थी, ब्रिटिश जो समुदाय था, व्यवस्था था, उसके अंदर में सुधार करने का कार्य करते हैं। एक तरह से ये जो प्रोटेस्टवाद जो प्रोटेस्ट करने का काम करते हैं कि कहाँ पे सुधार की ज़रूरत है, किस तरह से सुधार की ज़रूरत है, कहाँ पे किस तरह से आ, मतलब ईश्वरीय और लोगों को किस तरह से हम भगवान से जोड़ सकते हैं, कहाँ पे कमी रह रही है, उसके बारे में बात करते हैं। ये दोनों जो चीज़ें थी ना, प्राच्यवादी और इजिलवादियों का जो है, एक तरह से मान लो ईसाई मिशनरियों का जब प्रसार प्रचार शुरू हुआ भारत के अंदर में, जहाँ पे कन्वर्जन स्टार्ट होता है, ईसाई बनाने के लिए किया जाता है, और जो भी मतलब वो चीज व्यवस्था थी ना, तो उस टाइम पीरियड के अंदर में ये सारी चीज़ें चलती हैं। ठीक है, समझ में आता है। प्राच्यवादी और इजिलवादियों का पूरा जो टाइम पीरियड है वो उस टाइम पीरियड को डिफाइन करता है। मतलब क्या, जब इस व्यवस्था के अंदर में जब पूरी तरीके से ना जब देखा जा रहा था कि किस तरह से क्या चीज़ें चल रही हैं, किस तरह से रेगुलेट हो रही हैं, तो उस टाइम पीरियड के बारे में बात करते हैं जहाँ पे वो लोगों को प्रचार प्रसार के थ्रू ईसाई धर्म के बारे में बताया जा रहा था। ठीक है, तो एक तरह से इजिलवादियाँ क्या कह रही थी कि भैया हम तो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हम तो सुधारवादी विचारधारा के हैं। दूसरी तरफ प्रजावादी क्या कहते थे कि भैया देखो ब्रिटिश जो है वो सबसे बेस्ट है। तो इस तरीके से दोनों धारणाएं को लागू किया गया था भारत के अंदर में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन और लास्ट क्वेश्चन आपका, क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर हम बात करते हैं कि भारत में औपनिवेशिक राज्य द्वारा स्थापित भू स्थायी भू बंदोबस्त क्या था, स्थापित जो भू बंदोबस्त था वो क्या था। अब देखो भू बंदोबस्त मतलब क्या होता है कि जमीन पे लगने वाला कर। अब जब ब्रिटिश काल की बात की जाती है या मतलब वो ब्रिटिश औपनिवेशिक काल के अंदर में भू बंदोबस्त जो लागू किया गया, तो कई तरह की व्यवस्था आती है। भू बंदोबस्त आता है, स्थायी भू बंदोबस्त आता है, और भी अन्य तरह के कर भी जोड़े गए थे, जिसका मेन मोटिव क्या था कि पहले भारत के अंदर में जो भारत के अंदर के अंदर व्यवस्था थी, जब ईस्ट इंडिया कंपनी आई तो ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने हर चीज़ के लिए उनको कुछ भी करना है तो उसके लिए अलग से पे करना पड़ता था, अपने जेब से पैसे खर्च करने पड़ते थे, सोना चांदी के बदले में उनको कच्चा माल खरीदना पड़ता था, ये सारी व्यवस्था थी। तो उन्होंने सबसे पहले अपना पैर जमाने की कोशिश करी बंगाल के अंदर में। बंगाल के अंदर में जब उनको एक एरिया मिल गया जहां पर उनको ये भी अधिकार दिया गया बंगाल के शासक के द्वारा कि आप इस एरिया के अंदर में टैक्स वसूल कर सकते हो, तो उसने अपने पूरे प्रशासन व्यवस्था का जो मॉडल था ना, जो मतलब व्यापार का जो मॉडल था ना ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसने उसको बदल दिया। कभी भी वो कच्चा माल खरीदने के लिए सोना चांदी और अपने जेब से पैसे खर्च करने के बजाय पे वो पूरी तरह से डिपेंड हो गई कर व्यवस्था पर। और कर व्यवस्था का समझ में आया इंपॉर्टेंस कि कर व्यवस्था का इंपॉर्टेंस क्या है, और धीरे धीरे पूरे राज्य के अंदर में वो लागू करना की कोशिश करी। वहीं पर वो भू बंदोबस्त ऐसी व्यवस्था लेकर आते हैं कि जिसका जितना जमीन है, कितना किस तरह से है, वो आप उसके हिसाब से पे कीजिए। और वो बंदोबस्त व्यवस्था एक तरह से मतलब टैक्स सिस्टम के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन रहता है कि किस प्रकार का औपनिवेशिक टाइम में टैक्स सिस्टम था। ठीक है, और उन, उस उस रास्ते से क्या करते थे तो कच्चा माल खरीदना, बाहर विदेश में माल को भेजना, किस तरह से पूरा रेगुलेट करना है पूरे भारत को, उसके लिए उसका उपयोग किया जाता था। ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाला क्वेश्चन यहाँ पे एंड होता है दोस्तों। I hope so आपको समझ में आया होगा। और यहाँ पे मैं ये बोलूँगा कि टोटल नाइन क्वेश्चन मैंने करवाया है, आठ क्वेश्चन मान लो, मतलब दो क्वेश्चन तो हमें छोड़ना होता है क्योंकि दसवां और पांचवा जो क्वेश्चन होता है टिप्पणी बेस होता है जो मैं नहीं करवाता हूँ।
तो ये क्वेश्चन पेपर के अंदर में से आपको अब क्या लगता है, क्वेश्चन पेपर आपने सॉल्व किया, आपने जितने भी क्वेश्चन सॉल्व किए हों ये आपको पता है। अब बताइए कि कितने क्वेश्चन थे जो आपको ऐसा लग रहा है कि यार ये वाला क्वेश्चन तो इजी था, ये वाला तो मैं कर सकता था, ये वाला तो मैंने छोड़ दिया, मुझे यार समझ में ही नहीं आया। पर क्वेश्चन सारे बहुत ईजी है और सारे करवाए हुए हैं, ठीक है। अगर आप ना कल का जो मैंने क्वेश्चन पेपर का वीडियो करवाया था ना वो भी अगर देख लेते तो भी आप इसमें से दो क्वेश्चन पकड़ सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा वीडियो एंड होता है और मैं रिक्वेस्ट करूँगा एक बार आप सभी व्यूवर्स से कि अपना जो भी एग्जाम चल रहा है वो सही से एग्जाम दें, सही से अच्छे से करके आएँ, जिससे आपके अच्छे नंबर बने। और The E Nub के ऊपर जो भी वीडियोस डली हुई हैं उन वीडियोस को जरूर देखें, उससे आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है आपके एग्जाम के अंदर में। और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें। और जो MHI 05 का आपका एग्जाम है आज, उसके लिए ऑल द बेस्ट पूरी The E Nub की टीम की तरफ से। Bye bye, take care, all the best friends.